नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं दोस्तों। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंडक्टोथर्म का पैनल जो है, इंडक्टोथर्म पैनल का इंडिकेशन के बारे में बताऊंगा। जिस हिसाब से दोस्तों आप लोग रिक्वेस्ट करते हैं उसी के अनुसार मैं वीडियो बनाता हूं। बहुत सा फ्रेंड का बहुत दिन से ये रिक्वेस्ट था कि इलेक्ट्रोथर्म, मेगाथर्म और इंडक्टोथर्म ये तीनों पैनल का इंडिकेशन, ट्रिपिंग और जीएलडी कार्ड, इसके बारे में भी एक वीडियो बना के हम लोगों को समझा दीजिएगा। देखिएगा, बहुत सा फ्रेंड का ये भी रिक्वेस्ट था कि ऑल इंडिकेशन के बारे में भी हम लोगों को बता दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको काम करने में कुछ दिक्कत नहीं होगा। पहले दोस्तों आपको क्या जानना ज़रूरी है, जैसे हम इसमें आठ गो पॉइंट लिख के रखे हैं, इस पे भी आठ गो लिख के रखे हैं और इसमें तीन गो पॉइंट लिख के रखे हैं। तो ये हमारा कौन सा है, ये हमारा टोटल इंडिकेशन है। और ये जो आठ गो पॉइंट है, जैसे inverter, full power, cap volt, excess charging, ये सब का सेटिंग आपका कहाँ पे रहता है, ये जितना सारा पॉइंट है आठ गो, इसका सेटिंग आपको मिलेगा इन्वर्टर कंट्रोल बोर्ड में। और जो लाइट जलता है ये आपको किस में मिलेगा, ये आपको मॉनिटर बोर्ड में मिलेगा। और जीएलडी का जो ट्रिपिंग आता है वो आपको जीएलडी का कार्ड में मिलेगा। तो इसी तरह दोस्तों पहले आपको नाम जानना है। जिस तरह मैं आप लोगों को नाम बताया हूँ सेम टू सेम, अगर कुछ फॉल्ट आएगा, अगर आप नाम पकड़ के बोलिएगा तब कुछ दिक्कत नहीं होता है कि हमारा इन्वर्टर कंट्रोल बोर्ड में प्रॉब्लम है या मॉनिटर में प्रॉब्लम है या आपका जीएलडी कार्ड में प्रॉब्लम है। इसीलिए दोस्तों मैं part one, part two, part three सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए लिख दिया हूँ कि जब भी कुछ दिक्कत हो आप मेरा व्हाट्सएप में जो बात करते हैं कम से कम इसका नाम आप आराम से बता सकते हैं। बहुत सा फ्रेंड का ये दिक्कत हो जाता है, फॉल्ट के बारे में तो बताता है कौन सा जगह से फॉल्ट है, कौन सा सामान का क्या नाम है, बहुत सा फ्रेंड को बहुत सारा डाउट रह गया है। मेरे साथ तो व्हाट्सएप में बात करता है, लेकिन जब मैं पूछता हूँ मॉनिटर बोर्ड के बारे में या इन्वर्टर कंट्रोल बोर्ड के बारे में या जीएलडी कार्ड के बारे में, लेकिन क्लीन बता नहीं पाता है। इसीलिए इस वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत अच्छा से समझा रहा हूँ। पहले दोस्तों जब भी आप इंडक्टो का पैनल में काम कीजिएगा, मॉनिटर बोर्ड में आपका एक नंबर में क्या है देखिएगा, मैं जिस तरह लिख के रखा हूँ सेम टू सेम आपको मिल जाएगा इंडक्टोथर्म का पैनल में। खास करके देखिएगा ये कौन वाला पैनल में मिलेगा, देखिएगा पावर ट्रैक लिखा हुआ रहता है पैनल में, किसी किसी में लिखा हुआ रहता है, किसी किसी में नहीं लिखा हुआ रहता है। और अभी के डेट में जो पी एल सी पैनल आ गया है उस पर कुछ कुछ आपका मैच होगा, कुछ कुछ आपका नहीं होगा, लेकिन जितना सारा आपका पुराना पैनल है ज़रूर हंड्रेड परसेंट एकदम मैच होगा ही होगा। तो इसका एक नंबर में हमारा क्या आ जाता है, C A P D R fault. इसका मतलब होता है दोस्तों कि कैपेसिटर डोर ओपन वाला जो हम लोग फॉल्ट बोलते हैं, सेम टू सेम जब आप पैनल का जो दरवाज़ा है इसको पूरा बंद करके रखते हैं, ठीक है, और कंपनी भी कहता है कि पैनल को पूरा बंद करके रखिए और पैनल में ए सी लगा के रखिए, तभी हमारा क्या होगा, पैनल ठंडा रहेगा और आपका ट्रिपिंग नहीं आएगा। लेकिन जब आप ए सी भी लगा के रखे हैं, सब कुछ लगा के रखे हैं, लेकिन जैसे ही पैनल का दरवाज़ा खोलिएगा तो तुरंत देखिएगा आपका कैपेसिटर डोर ओपन वाला ट्रिपिंग आ जाएगा। और जैसे ही आप दरवाज़ा बंद कर दीजिएगा, उसके बाद रीसेट कर दीजिएगा, फिर ये चला जाएगा। दरवाज़ा के ऊपर एक माइक्रो स्विच लगा हुआ रहता है, वो किस तरह काम करता है, जैसे जब आपका दरवाज़ा बंद है उस टाइम आपका एन सी बना हुआ है, ठीक है, और जैसे ही आप दरवाज़ा खोल रहे हैं मतलब आपका एन ओ हो जा रहा है माइक्रो स्विच, ठीक है, इसी हिसाब से काम करता है। इसके बाद दोस्तों आ जाता है दो नंबर पॉइंट में ए सी आर volt. तो ए सी आर volt का ट्रिपिंग हम लोगों को कब आता है, खास करके इन्वर्टर साइड से देखिएगा चार गो बस बार पैनल से आउट होता है, ठीक है, दो बस बार एक फर्नेस में जाता है और दो बस बार दूसरा वाला फर्नेस में जाता है। तो फर्नेस हम लोगों को तो दो गो रहता है, एक नंबर फर्नेस और दो नंबर फर्नेस। और एक नंबर फर्नेस को चलाने के लिए एक चेंज ओवर स्विच रहता है और दो नंबर का फर्नेस चलाने के लिए एक चेंज ओवर स्विच रहता है। तो चार गो जो बस बार आपका आउट हुआ, एक नंबर फर्नेस के लिए दो बस बार है और दो नंबर फर्नेस के लिए दो बस बार है। पैनल के ऊपर जाकर देखिएगा दोनों तरफ डिवाइड हो जाता है, ठीक है। और डिवाइड होने के बाद कोई कारण से जो आपका दो गो यहाँ बस बार है, बस बार में एक हमारा न्यूट्रल होता है, एक हमारा फेज होता है, ठीक है। न्यूट्रल और फेज में अगर आपका शॉर्ट सर्किट होगा तो आपका ए सी आर volt का ट्रिपिंग आएगा।
scr volt का जब ट्रिपिंग आएगा बहुत अच्छा से आपको चेक करना है। बस बार तो आपको चेक करना ही है, कहीं से पानी लीकेज है या नहीं है वो भी चेक करना है। और जो बस बार के साथ आप देखिएगा लाल लाल इंसुलेटर लगा हुआ रहता है, उसको भी बहुत अच्छा से चेक करना है। जब तक आप ठीक से चेक नहीं कीजिएगा तब तक आपका scr volt का ट्रिपिंग नहीं जाएगा। और एक चीज़ क्या होता है, इंडक्टोथर्म का पैनल के अंदर में आपका capacitor, A C R, I P switch बहुत कुछ लगा हुआ रहता है। अगर पैनल के अंदर भी थोड़ा सा कहीं से भी स्पार्किंग होगा तब भी आपका scr volt आ जाएगा। तो पैनल से लेके फर्निश तक आपको बहुत बढ़िया से चेक करना है कि कौन सा जगह में हमारा स्पार्किंग हो रहा है। और जब तक आप लाइट बंद करके नहीं चेक कीजिएगा तब तक आपको पता नहीं चलेगा। इसके बाद हमारा तीन नंबर में आ जाता है यूनिट हाई टेम्परेचर। तो यूनिट हाई टेम्परेचर हमारा किस कारण से आता है? पैनल में आपका डी एम वाटर या डिस्टिल वाटर चालू रहता है। कोई कारण से डी एम वाटर या डिस्टिल वाटर गर्म होगा तभी आपका यूनिट हाई टेम्परेचर आएगा। अभी दोस्तों जैसे डी एम वाटर और डिस्टिल वाटर, ये दोनों में से कोई एक ही वाटर आपका पैनल में चालू रहता है। अगर डी एम वाटर नहीं है तो डिस्टिल वाटर से चालू रहता है, डिस्टिल वाटर नहीं है तो आपका डी एम वाटर से चालू रहता है। तो ये काम किस तरह करता है देखिएगा, जो आपका डी एम वाटर का पानी का लाइन है इस पे भी आपका एक इनलेट होता है और एक आउटलेट होता है। तो इनलेट में आपका एक टेम्परेचर स्विच लगा हुआ रहता है और टेम्परेचर स्विच में देखिएगा एगो घुमाने के लिए सेटिंग पॉइंट भी दिया हुआ रहता है, ऐसे तीर जैसा मार्किंग किया हुआ रहता है। टेस्टर से हम लोग ये बीच वाला को घुमा घुमा के सेटिंग करते हैं। ज़्यादातर देखिएगा आपका पैंतालीस डिग्री सेल्सियस में सेटिंग रहता है, ठीक है, और सौ तक का आपका सेटिंग दिया हुआ रहता है। पैंतालीस में आप सेटिंग करके रखे हैं और ये जो आपका टेम्परेचर स्विच है ये आपका इनलेट में लगा हुआ है, याद रखिएगा। और पानी हमारा इनलेट में घुसता है और आउटलेट में आउट होता है। तो आउटलेट में क्या होता है, बहुत सारा आपका सेंसर लगा हुआ रहता है, लेकिन हर सेंसर का काम अलग अलग है। जब भी आपका यूनिट हाई टेम्परेचर आए तो पहले आपको टेम्परेचर स्विच को एक बार देख लेना है। टेम्परेचर स्विच में हमारा क्या होता है, एक एन सी रहता है, एक एन ओ रहता है। एन ओ में आपका कनेक्शन दिया हुआ रहता है।
ये एन ओ अगर कोई कारण से आपका एन सी नहीं बनेगा तब भी आपका यूनिट हाई टेम्परेचर आएगा। और जो सेंसर काम करता है खास करके, जैसे एक हमारा ये कैपेसिटर का लाइन है, ठीक है, तो इसमें हम पानी इन कर रहे हैं और कैपेसिटर यहाँ लगा हुआ है, ठीक है, और यहाँ कैपेसिटर में आपका पानी घुसा, घुसने के बाद फिर यहाँ से आउट हो गया, ठीक है। आउट होके कहाँ पे जाएगा, सीधा आपका डी एम वाटर का टैंकी में जाएगा, आउटलेट का पानी। तो ये जो हमारा आउटलेट का क्या होता है, मैनिफोल्ड लगा हुआ रहता है। मैनिफोल्ड के पास आपका एक सेंसर लगा हुआ रहता है जिसको हम लोग टेम्परेचर सेंसर बोलते हैं। तो ये आपको देखना है कि कौन सा लाइन का सेंसर आपका गर्म हो रहा है, कैपेसिटर का लाइन का गर्म हो रहा है या आपका ए सी आर का लाइन का गर्म हो रहा है। सबका अलग अलग रूट है। जब तक आप चेक नहीं कीजिएगा आपको समझ में बिल्कुल भी नहीं आएगा कि कौन वाला लाइन आपका गर्म हो रहा है। हम लोग क्या करते हैं, जो आपका आउटलेट का पाइप है इसको हम लोग हाथ से पकड़ पकड़ के देखते हैं कि कौन वाला हमारा गर्म हो रहा है। तो जैसे मैं आप लोगों को बताया हूँ कि ये कैपेसिटर वाला लाइन हमारा गर्म हो रहा है, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, बार बार अगर यूनिट हाई टेम्परेचर हमारा परेशान कर रहा है तो इनलेट और आउटलेट दोनों पाइप आपको खोलना है और खोल के एयर प्रेशर से आपको क्लीन करना है, मतलब जिसको हम लोग बोलते हैं डिस्केलिंग करना है। क्या होता है दोस्तों, ये जो पाइप है ये पाइप के अंदर कंटिन्यू पानी चालू रहता है, इसके वजह से इसका पाइप के अंदर में थोड़ा सा स्केलिंग टाइप का हो जाता है। तो स्केलिंग जब होगा तभी क्या होगा, पानी ठीक से आपका जाके सर्कुलेशन ठीक से नहीं होगा और उसी टाइम आपका पानी गर्म होने लगेगा। और दोस्तों जब आपका पानी गर्म होगा तभी आपका क्या होगा, यूनिट हाई टेम्परेचर आएगा। पैनल में जितना सारा सेंसर लगा हुआ है, खास करके देखिएगा आउटलेट में आपका एक लाइन से जितना सारा सेंसर है टोटल आपका लगा हुआ रहता है। उसी में से आपको देखना है कौन वाला लाइन का सेंसर ट्रिप हो रहा है और कौन वाला लाइन का पाइप आपका गर्म हो रहा है। जब आप डिस्केलिंग कर दीजिएगा तो दोबारा देखिएगा आपका यूनिट हाई टेम्परेचर नहीं आता है। चार नंबर पॉइंट में हमारा आ जाता है unit low pressure. Unit low pressure के लिए आपको क्या करना है, जब आप डी एम वाटर चालू करते हैं तो आप डी एम वाटर चालू कर दिए तो आपको देखना है कि डी एम वाटर में जो हमारा पानी चल रहा है इसका प्रेशर कितना है। तो ये आपको कहाँ पे चेक करना है, तो देखिएगा, एक आपका प्रेशर स्विच लगा हुआ रहता है और प्रेशर स्विच में आपका एक एन सी रहता है और एक एन ओ रहता है। तो एन ओ में आपका कनेक्शन दिया हुआ रहता है। जब आप डी एम वाटर को चालू कीजिएगा तभी आपका ये जो वाटर प्रेशर स्विच है ये क्या होगा, ये एन ओ वाला एन सी होगा, तभी आप पैनल को रीसेट कीजिएगा, तभी आपका यूनिट लो प्रेशर जाएगा। अगर मोटर को आप चालू कर दिए और टैंकी में पानी बिल्कुल नहीं है तो किसी भी हाल में यूनिट लो प्रेशर आपका नहीं जाएगा। बहुत बार ऐसा होता भी है कि डी एम वाटर घूम रहा है और ये जो हमारा प्रेशर स्विच है, ये प्रेशर स्विच को हम बाईपास कर दिए हैं, तो क्या होगा, पैनल आपका चालू रह जाएगा और उसके वजह से ए सी आर कैपेसिटर कुछ भी ख़राब हो सकता है और ऐसा बहुत बार हुआ भी है। इसके बाद दोस्तों हमारा आ जाता है पाँच नंबर। पाँच नंबर में क्या है, फर्निस हाई टेम्परेचर। तो फर्निस के बारे में मैं ऑलरेडी कुछ कुछ चीज़ आप लोगों को बताया हूँ और इस वीडियो में और भी आपको क्लीन हो जाएगा, मतलब समझ में आ जाएगा। और अच्छा से कब समझ में आएगा, जब मैं हीट एक्सचेंजर का वीडियो बना के आप लोगों को समझाऊंगा। इंडक्टोथर्म का जो पैनल है इसमें आपका सॉफ्ट वाटर चालू रहता है फर्निस का कॉयल में और रॉ वाटर चालू रहता है हीट एक्सचेंजर तक। तो जब आपका पानी गर्म हो रहा है, मतलब फर्निस हाई टेम्परेचर आ रहा है, उस टाइम आपको क्या क्या चेक करना है। खास करके पहले आपको देखना है कि रॉ वाटर वाला मोटर आपका चालू है या नहीं है, क्योंकि दोस्तों बहुत आदमी क्या करता है, वाटर प्रेशर स्विच जो लगा हुआ रहता है रॉ वाटर वाला को बाईपास कर देता है और उसके वजह से मोटर चालू करने के लिए अगर भूल जाइएगा तो आपका फर्नेस हाई टेम्परेचर आता है। और एक चीज़ आपको देखना है कि आपका जो पानी ठंडा करने के लिए कूलिंग टावर लगा हुआ है, तो कूलिंग टावर आपका चल रहा है या बंद है। कूलिंग टावर चालू रहेगा तो जल्दी आपका फर्नेस हाई टेम्परेचर नहीं आएगा। और क्या कारण रहता है जो फर्नेस हाई टेम्परेचर आता है, इसके लिए आपका सेंसर भी लगा हुआ रहता है। और जो आपका आउटलेट, जैसे सॉफ्ट वाटर कॉयल में इन हुआ उसके बाद फिर आउट भी होगा, तो हमारा पहले क्या होता है, फर्नेस में आपका सॉफ्ट वाटर कॉयल में इन होता है और पावर केबल के थ्रू आपका आउट होता है। तो पावर केबल का जो आउटलेट है उस जगह में आपका चार गो सेंसर लगा हुआ रहता है और उसके बाद जो आपका पाइप रहता है उसमें आपका आउटलेट का जो पानी जाता है, आउटलेट वाला पाइप में टेम्परेचर स्विच भी दो गो लगा हुआ रहता है। एक आपका रॉ वाटर पे भी रहता है, एक आपका सॉफ्ट वाटर पे भी रहता है कि कॉयल में जो पानी हमारा इन हुआ वहाँ से जो आउट होकर आ रहा है तो पानी का टेम्परेचर हमारा कितना आ रहा है। ये भी एक मतलब कभी कभी फॉल्ट आता है टेम्परेचर स्विच के चलते। और जो आपका पावर केबल का आउटपुट है उसमें आपका जो चार गो सेंसर लगा हुआ रहता है, उस सेंसर कोई कारण से अगर पानी आपका गर्म हो रहा है तो सेंसर आपका ज़रूर ट्रिप होगा, क्योंकि ऑलरेडी टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है। तो जब आपका टेम्परेचर सेंसर ट्रिप होगा, सेम टू सेम आपको एक बार डिस्केलिंग कर देना है, अगर बार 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 ट्रिप हो रहा है तब। इसके बाद दोस्तों आ जाता है, देखिएगा जो चेंज ओवर स्विच है, जैसे फर्निस है, फर्निस जैसे मान लीजिए कैसे खड़ा हो गया, तो पैनल का पीछे तरफ आपको जाना है। जाने के बाद आपको देखना है कि कौन सा पाइप आपका गर्म हो रहा है। उस जगह में आपका किसी किसी में छः गो भी पाइप रहता है, किसी किसी में आपका आठ गो पाइप भी रहता है। और देखिएगा थ्री फोर साइज का पाइप रहता है, जो चेंज ओवर का बसबार रहता है, बसबार का कूलिंग दिया हुआ रहता है। कौन सा पानी से कूलिंग दिया हुआ रहता है? सॉफ्ट वाटर से ही कूलिंग दिया हुआ रहता है। कोई कारण से बसबार अगर गर्म हो रहा है और आप कोशिश कीजिएगा चलाने का, उसका सेफ्टी के लिए आठ गो पाइपलाइन बना हुआ है और आठ गो आपको सेंसर भी लगा हुआ है। कोई कारण से बसबार अगर आपका गर्म हो रहा है तब भी आपका फर्निस हाई टेम्परेचर आएगा और उस टाइम आपको जाके चेक करना है कि कौन सा सेंसर हमारा ट्रिप हो रहा है और कौन सा पाइप हमारा गर्म हो रहा है, तभी आपका ठीक हो जाएगा। और जैसे मैं आप लोगों को बताया हूँ कि डिस्केलिंग के बारे में, खास करके बसबार साइड में इस टाइप का अगर बार बार फर्निस हाई टेम्परेचर आ रहा है तो मेरे हिसाब से जितना जल्दी आप डिस्केलिंग कर दीजिएगा उतना आपका फर्निस बहुत अच्छा से चलेगा। और आप अगर सोचिएगा आज डिस्केलिंग नहीं करेंगे, किसी तरह अपना शिफ्ट पार करके चला जाता हूँ, तो आप तो सोच लिए कि अगला शिफ्ट वाला को दे दूंगा, लेकिन आप जब तक रहिएगा तब तक आपको परेशान होना पड़ेगा। तो इसी तरह दोस्तों फर्निस हाई टेम्परेचर हमारा काम करता है। इसके बाद हमारा आ जाता है फर्निस लो प्रेशर। तो फर्निस लो प्रेशर के लिए भी सेम टू सेम एक हमारा सॉफ्ट वाटर चालू रहता है, एक हमारा रॉ वाटर चालू रहता है, और दोनों के लिए आपका वाटर प्रेशर स्विच लगा हुआ रहता है। वाटर प्रेशर स्विच में एनो में कनेक्शन दिया हुआ रहता है। जब आप सॉफ्ट वाटर चालू करते हैं ये एनो वाला एन सी होता है और रॉ वाटर का भी एनो वाला एन सी होता है। तभी जब आप पैनल को रीसेट करते हैं तभी आपका फर्निस लो प्रेशर वाला जो लाइट जलता है वो फिर रीसेट करने के बाद चला जाता है और पैनल आपका रेडी हो जाता है। सात नंबर में आ जाता है फर्नेस इंटरलॉक। फर्नेस इंटरलॉक कब आता है? जैसे मैं आप लोगों को बताया हूँ, पैनल का पीछे तरफ या पैनल के ऊपर चढ़ के देखिएगा, हम लोग इंडक्टोथर्म का पैनल में चेंज ओवर लगाते हैं या चेंज ओवर के नीचे आपका प्लेटफॉर्म बना हुआ रहता है। तो चेंज ओवर का साइड साइड में देखिएगा दो दो करके माइक्रो स्विच लगा हुआ रहता है, काला काला कलर का। अगर कोई कारण से माइक्रो स्विच आपका ठीक से काम नहीं करेगा, मतलब माइक्रो स्विच पे भी आपका एन सी और एन ओ बना हुआ है, ठीक से एन ओ और एन सी काम नहीं करेगा तो आपका फर्नेस इंटरलॉक आपका किसी भी हाल में नहीं जाएगा। और क्या होता है दोस्तों, जैसे अगर आप गलती से दोनों फर्नेस का, दोनों फर्नेस का मतलब जैसे एक नंबर फर्नेस हो गया, दो नंबर फर्नेस हो गया, एक साथ आप दोनों तरफ का चेंज ओवर लगा दिए तो आपका क्या होगा, किसी भी हाल में फर्नेस चालू नहीं होगा। उस टाइम आपका फर्नेस इंटरलॉक आ जाएगा। अगर आप ये सर्किट को बाईपास करके नहीं रखे हैं तब बहुत सा जगह में क्या होता है, जो चेंज ओवर स्विच का माइक्रो स्विच लगा हुआ रहता है चेंज ओवर स्विच में, उसको बाईपास कर दिया जाता है। अब क्या होगा, एक साथ आप गलती से दोनों चेंज ओवर को लगा दीजिएगा तो दोनों फर्नेस चालू हो जाएगा। अगर आपका चार हज़ार किलोवाट का पैनल है, उधर में दो हज़ार, इधर में दो हज़ार, ये भी मैं करके देखा हूँ। खास करके मतलब जो सब आदमी गलती करता है, मैं ऑलरेडी ये सब देख चुका हूँ। बहुत आदमी को डाउट ये भी रहता है कि दोनों फर्नेस आपका चालू होगा ही नहीं। कब नहीं होगा? जब आप माइक्रो स्विच को बाईपास करके रखिएगा तब। मेगाथर्म में एक एग्जाम्पल दे देता हूँ, मेगाथर्म में आपका माइक्रो स्विच नहीं रहता है। कभी भी आप ट्राई करके देख लीजिएगा, अगर चार हज़ार किलोवाट का पैनल है, दोनों तरफ का चेंज ओवर लगा दीजिएगा तो एक नंबर फर्नेस में दो हज़ार और दो नंबर फर्नेस में दो हज़ार, दोनों फर्नेस चालू हो जाएगा। तो इस टाइप से भी दोस्तों गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। और इंटरलॉक का अगर टिपिंग आएगा तो चेंज ओवर का माइक्रो स्विच को आपको अच्छा से चेक करना है, उसके बाद आप रीसेट कीजिएगा तो आपका फर्नेस इंटरलॉक वाला चला जाएगा। उसके बाद दोस्तों आ जाता है ए सी आई एक्सिलरी ट्रिप। तो ये थोड़ा क्या होता है, ये थोड़ा अलग टाइप का ट्रिपिंग है और इसके ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान भी अच्छा से देना है। ए सी आई एक्सिलरी ट्रिप देखिएगा कब आता है, ये जो डी एम वाटर है, डी एम वाटर आप जब चालू नहीं किए हैं, जब आपका डी एम मोटर बंद कर दिए हैं तो कैपेसिटर डोर ओपन और यूनिट लो प्रेशर और ए सी आई एक्सिलरी ट्रिप, ये तीनों लाइट आपका एक साथ में आता है। और जब आप डी एम मोटर चालू करके रीसेट कर दीजिएगा तो फिर तीनों लाइट आपका चला भी जाता है। अगर पर्टिकुलर आपका ए सी आई एक्सिलरी ट्रिप आ रहा है तो उस टाइम आपको कंट्रोलिंग ठीक से चेक करना है। जैसे कैपेसिटर प्रेशर स्विच के बारे में मैं ऑलरेडी वीडियो बना के आप लोगों को समझाया हूँ, और उस पर मैं हमेशा आप लोगों को एक बात बताता हूँ कि चाहे कंट्रोल वायर रहे या फेज का रहे, दबा के लेकिन टाइट होना चाहिए। टाइट रहेगा तब आपका कुछ भी दिक्कत नहीं होता है। अगर आप ठीक से कंट्रोल वाला वायर को टाइट करके नहीं रखे हैं, ठीक है, और आप जो पोटेंशियोमीटर को, जैसे ये हमारा पोटेंशियोमीटर हो गया, पोटेंशियोमीटर हमारा यहाँ से जीरो से स्टार्ट होता है और सौ तक जाता है। अब घुमा घुमा का पावर लेके आ रहे हैं तो चार हज़ार किलोवाट का पैनल है, ठीक है, और जैसे ही आपका तीन हज़ार या पच्चीस सौ जाएगा फिर आपका ट्रिपिंग आ जाएगा। क्या ट्रिपिंग आएगा? ये कैपेसिटर डोर ओपन भी आएगा और ए सी आई एक्सिलरी ट्रिप भी आएगा, दोनों एक साथ आएगा। अगर ठीक से कैपेसिटर प्रेशर स्विच का आपका टाइट करके नहीं रखे हैं वायर उसको, तब आता है। और जो इसका डीपली चेकिंग है, जैसे डीपली चेकिंग के बारे में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हमारा आठ गो पॉइंट है और इस पे भी हमारा आठ गो पॉइंट है। डीपली जब चेकिंग में जाइएगा तो एक एक पॉइंट को समझाने में आधा घंटा से ऊपर लग जाएगा और दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबा भी हो जाता है, क्योंकि दोस्तों मैं जो भी समझाता हूँ शुरू से लेकर लास्ट तक आप लोगों को समझाता हूँ। ये हमारा किसका किसका वीडियो है, इन्वर्टर कंट्रोल बोर्ड का एक्सपीरियंस थोड़ा बहुत, और आपका मॉनिटर बोर्ड का जो ट्रिपिंग आता है थोड़ा सा, और जी एल डी का। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, जैसे कोई एक सेंसर ट्रिप हो गया, कोई हेल्पर है तो सेंसर को जाकर रीसेट कर दिया और पैनल आपका चालू हो गया। कोई कारण से अगर आपका सॉफ्ट वाटर का मोटर बंद हो गया तो जाके सॉफ्ट वाटर चालू कर दिया और पैनल चालू हो गया। आज जितना सारा मैं बताया हूँ इतना में आप इतना ही आशा कर सकते हैं कि यही सब काम होगा, लेकिन जब इसका डीप अंदर में कुछ प्रॉब्लम होगा तो उसका चेकिंग अलग है, उसका सिस्टम अलग है। देखिएगा कुछ कुछ वीडियो में आप लोगों को ऑलरेडी बना के समझाया हूँ। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।